Fantasy tips YouTube channel में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम बात करने वाले हैं Islamabad United versus Karachi Kings match के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मैच के डिटेल के बारे में। तो दोस्तों, ये मैच होने वाला है इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स के बीच में। Super League T20 यानी कि पाकिस्तान सुपर लीग चल रही है और ये मैच खेला जाएगा फ्राइडे थर्ड ऑफ मार्च को शाम को साढ़े सात बजे से। इस मैच के वेन्यू की बात कर लेते हैं तो ये मैच खेला जाएगा पिंडी क्रिकेट स्टेडियम रावलपिंडी पाकिस्तान में। तो अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो ये बल्लेबाजी की पिच है और इस पिच पर कुल 33 घरेलू मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 18 मैच जीते हैं और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने 15 मैच जीते हैं और इस पिच पर औसत स्कोर 160 का है। टॉस जीतकर यहां पे पहले बल्लेबाजी करना बहुत सही फैसला होगा। दोस्तों, लास्ट मैच की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ मार्च को खेला गया था, जो कि था पेशावर ज़ल्मी वर्सेस कराची किंग्स के बीच में। और यहाँ पे पेशावर ज़ल्मी ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में एक सौ पंचानवे रन 5 विकेट के नुकसान पे बनाए थे और कराची किंग्स ने 178 रन 8 विकेट के नुकसान पे बनाए थे। फर्स्ट इनिंग की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में पेसर्स ने 4 विकेट लिए थे और स्पिनर्स ने 1 विकेट लिए थे। सेकंड इनिंग की बात करें तो सेकंड इनिंग में पेसर्स ने 6 विकेट निकाले थे और स्पिनर्स ने 2 विकेट निकाले थे। वहीं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब आप भी अपनी फैंटेसी टीम को केवल Choic11 app पे बनाते हैं तो यहां कंपटीशन बहुत ही कम है, इसलिए आपके जीतने के चांसेस बहुत ही ज्यादा है। इस ऐप के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि सस्ता है और डेली दस हजार गिव अवेज PSL के दौरान आपको यहां पे मिलेंगे और बहुत ही अच्छा सब कुछ है यहाँ पे। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से इसे ज्वाइन कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, साइन अप करते ही आपको 300 का बोनस मिल जाएगा। इसीलिए सुनिश्चित करें कि आप Choic11 डाउनलोड करें और हमारे दिए गए लिंक से ही डाउनलोड करें और 300 का बोनस तभी आपको मिलेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं स्टेडियम के रिकॉर्ड्स की। तो यहाँ पे देखिए 33 मैच खेले गए हैं। पहले बैटिंग करने वाले ने 8 मैच जीते हैं, बॉलिंग पहले करने वाले ने 15 मैच जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 160 है, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 147 है, हाईएस्ट टोटल 201 का है और लोवेस्ट टोटल 41 का है। वहीं पे दोस्तों हम दोनों टीमों की प्लेइंग 11 की बात करें तो यहाँ पे इस्लामाबाद यूनाइटेड की पॉसिबल प्लेइंग 11 जो हो सकती है, कॉलिन मुनरो और रहमानुल्लाह गुरबाज विकेट कीपर और Rassie van der Dussen, Shadab Khan, Azam Khan wicket keeper, Asif Ali, Faheem Ashraf, Tom Curran, Hasan Ali, Zeeshan Zameer और अबरार अहमद। वहीं पे कराची किंग्स के पॉसिबल प्लेइंग 11 की बात करें तो मैथ्यू वेड जो कि विकेट कीपर हैं, एडम रॉसिंगटन विकेट कीपर हैं, तैयब ताहिर, इरफान खान, शोएब मलिक, इमाद वसीम, बेन कटिंग, आमर यामिन, मोहम्मद आमिर, तबरेज़ शमसी, आकिफ जावेद। वहीं दोस्तों अगर हम मैच प्रीव्यू की बात करें तो इस जीत की मदद से इस्लामाबाद यूनाइटेड पॉइंट्स टेबल में तीसरे स्थान पर पहुंच जाएगा और दूसरी ओर कराची किंग्स 2 जीत और 5 हार के साथ पांचवें स्थान पर आ जाएगा। इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स इस पूरे टूर्नामेंट में दूसरी बार मिलेंगे और इस्लामाबाद यूनाइटेड ने अपना पिछला मुकाबला जीता था और टीम ने 173 रन के लक्ष्य को 19वें ओवर में 4 विकेट से जीता है। इस्लामाबाद यूनाइटेड टीम अपडेट की बात करें तो देखिए कॉलिन मुनरो और रहमानुल्लाह गुरबाज पारी की शुरुआत कर सकते हैं। Rassie van der Dussen one down position पर बल्लेबाजी करेंगे और ये बल्लेबाजी टीम की रीढ़ है। मध्यम क्रम की बल्लेबाजी शादाब खान करेंगे और आजम खान संभालेंगे और आजम खान के पास इस श्रृंखला में सबसे अच्छे फैंटेसी पॉइंट्स हैं। शादाब खान एक कप्तान के रूप में इस्लामाबाद यूनाइटेड का नेतृत्व करेंगे, वो एक अच्छे ऑलराउंडर भी हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए विकेट कीपिंग करेंगे। शादाब खान टीम की स्पिन गेंदबाजी की कमान संभालेंगे। उनकी टीम के तेज आक्रमण की अगुवाई हसन अली और टॉम कुरन करेंगे। टॉम कुरन पिछले मैचों में सबसे ज्यादा फैंटेसी पॉइंट गेनर थे। वहीं पे दोस्तों कराची किंग्स की टीम अपडेट की बात करें तो मैथ्यू वेड और एडम रॉसिंगटन संभवतः पारी की शुरुआत करेंगे। Tayyab Tahir one down position पर बल्लेबाजी करेंगे, वो बल्लेबाजी टीम की रीढ़ है। मध्यम क्रम की बल्लेबाजी इरफान खान और शोएब मलिक संभालेंगे। वहीं दोस्तों इमाद वसीम एक कप्तान के रूप में कराची किंग्स का नेतृत्व करेंगे। इस श्रृंखला में उनके पास सर्वोच्च फैंटेसी पॉइंट है। कराची किंग्स के लिए एडम रॉसिंगटन विकेट कीपिंग करेंगे और टीम की स्पिन गेंदबाजी की कमान इमाद वसीम के जिम्मे होगी और इस श्रृंखला में उनके पास सर्वोच्च फैंटेसी पॉइंट्स हैं। उनकी टीम के तेज आक्रमण की कमान मोहम्मद आमिर और आमिर यामीन संभालेंगे। मोहम्मद आमिर पिछले मैच में सबसे ज्यादा फैंटेसी पॉइंट गेनर थे। दोस्तों ड्रीम इलेवन प्रेडिक्शन की बात करें तो कराची किंग्स हाल के मैचों में अच्छी फॉर्म में दिख रही है, वो मैच जीतने के प्रबल दावेदार हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड टीम पर कराची किंग्स की टीम का पलड़ा भारी है और इसीलिए कराची किंग्स से अधिक खिलाड़ियों को चुनने का प्रयास करें। टॉस प्रेडिक्शन की बात करें तो आईएसएल टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी कर सकता है। हालांकि टॉस 50-50 का प्रेडिक्शन रहता है, लेकिन लेट्स सी क्या होता है। एक्सपर्ट एडवाइस कहती है कि आजम खान छोटी लीगों के लिए बहुत अच्छे फैंटेसी पॉइंट गेनर हो सकते हैं। शादाब खान Grand League में कप्तानी के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। अगर हम हेड टू हेड देखें तो यहाँ पे आईएसएल ने तेरह मैच जीते हैं और केएआर ने छह मैच जीते हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो आईएसएल का जो रिसेंट फॉर्म रहा है वो है lose win win lose win और केआर का win lose win lose lose. Fantasy tips की बात करें तो पिच के अकॉर्डिंग यहाँ पे शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों को चुनना काफी इंपॉर्टेंट होगा। डेथ ओवर्स के गेंदबाज फैंटेसी में हमेशा शानदार विकेट लेने वाले होते हैं, वो कभी भी खेल का पासा पलट सकते हैं। विकेट कीपिंग में मैथ्यू वेड सबसे अच्छा विकल्प है और इस पिच पर तेज गेंदबाज अहम भूमिका निभा सकते हैं। Small League के लिए मस्ट पिक की बात करें तो देखिए आईएसएल से आजम खान 275 पॉइंट्स, शादाब खान 244 पॉइंट्स, केएआर की तरफ से इमाद वसीम पांच सौ तिरानवे पॉइंट्स, शोएब मलिक 403 पॉइंट्स। Grand League के लिए रिस्की पिक्स की बात करें तो आईएसएल की तरफ से जीशान जमीर 6 पॉइंट्स और अबरार अहमद 105 पॉइंट्स, केआर की तरफ से एडम रॉसिंगटन 31 पॉइंट्स और तैयब ताहिर 116 पॉइंट्स। इस्लामाबाद यूनाइटेड के की प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पे देखिए Faheem Ashraf, Rahmanullah Gurbaz, Rassie van der Dussen, Hasan Ali, Colin Munro, Shadab Khan. Karachi Kings के की प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पे Akif Javed, Ben Cutting, Mohammad Amir, Matthew Wade, Shoaib Malik और इमाद वसीम। कैप्टन वाइस कैप्टन के चॉइसेस की बात करें तो देखिए यहाँ पे Rassie van der Dussen, Colin Munro, Shadab Khan, Matthew Wade, Shoaib Malik और इमाद वसीम, ये ऑप्शन आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आज की मैं ड्रीम इलेवन टीम की बात करूं तो देखिए विकेट कीपिंग में मैं तीन ऑप्शन लूंगा, यस तीन लूंगा मैं, वेड, गुरबाज और रॉसिंगटन। बैट्समैन में मैं यहाँ पे तीन ऑप्शन लूंगा, Malik, Munro, Rassie van der Dussen. Captain बनाऊंगा मलिक को। ऑलराउंडर मैं यहाँ पे दो लूंगा, वसीम और खान। वाइस कैप्टन बनाऊंगा वसीम को। बॉलर्स में लूंगा तीन को, आमिर, करण और शमशी। तो गाइज ये रहेगी मेरी टीम और बेस्ट ऑफ लक आपके लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट मैच में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।